हलो बच्चों कैसे आप सभी उमीद करते हूं कि आप सभी ठीक होंगे और लाडली फाउंडेशन की तब से मैं आप सभी का स्वाधत करती हूं शूशल इंटर्शिप प्रोग्राम को आप सभी इंजॉई कर रहे हैं आप उससे सीख भी रहे हैं इसकी जानकारी हमें शूशल मेडिया से बहुत अच्छे से मिल रही है क्योंकि बच्चे अपने असाइनमेंट्स के थ्रू लाडली फाउंडेशन को और डिरेक्ट आउस एक निखना हैं जिसमें कुछ हमने आपके साथ कोश्चे शेर तिया हैं उसी से से रेलेटेड़ आपको 1000 words का एक आर्टिकल लिखना है Second assignment में आपको एक PPT बनानी है जिसमें 8 से 10 स्लाइड होनी चाहिए Related to your topic याद रखे आपकी सब assignments के marks हैं जो आगे चलकर आपको फायदा करेंगे Third assignment में आपको अपने स्कूल में एक या दो workshop कंड़क करनी है अपने topics से related आप workshop में 40 स्टूडेंट्स को 50 स्टूडेंट्स को एक स्ट्रेंथ को एक खटा करके एक awareness program एक workshop अप कर सकते हैं Fourth assignment में जो भी आपकी वर्क्शॉप है उसकी फोटोस आप अपलोड कर सकते हैं शोशल मेडिया प्लाटफॉर्म पे प्लाटफॉर्म आपको पता ही है कि शोशल मेडिया पे आज के टाइम में ट्वेटर, लेंगडेन और फेस्बुक बहुत ज़्यादा एक्टिव है तो आप वहाँ पर अपनी फोटोस को अपलोड कीजिए अपने वर्क्शॉप की फोटोस को अपलोड कीजिए और उसमें ही लाड़ी फांडेशन और डारेक्टरेट आफ एड़ुकेशन को टाक कीजिए फिफ्ट असाइमेंट में आपको अपनी वर्क्शॉप की एक रिपोर्ट बनानी है जो वो दस या बारा पेज की आपको रिपोर्ट बना सकते हैं इसके लिए भी हमने कुछ कोश्चन्स फ्रेम किये हैं आप उनको एक बार देखेजिए और उसी के अकॉर्डिंग अपनी वर्क्शॉप रिपोर्ट को रिपोर्ट को रिडि कीजिए जिसमें आपको दो मिनट के एक वेडियो बनानी है जिसमें आप खुद बोलकर हमें बताएंगे कि आपको ये वर्क्शॉप कैसा लगा और ये आपका एक्सपिरियंस कैसा था एक दो मिनट पर बस आपको अपना वर्क्शोप से रिलेटेट एक्सपीरियन्स शेर करना है प्लस इसी के साथ आपको लाडले फाउंडेशन और डारेक्टरेट ओफ एडुकेशन को टाइक करके शोशल मेडिया पर पोस्ट करना है नेक्स्ट हैं लास्ट असाइमेंट में आपको ये सारी एक्टिविटेश को एक पेडिया फाइल में कमपाईल करके हमाज साथ शेर करना है ओल दे वेस्ट